हेलो डियर स्टूडेंट, आज हम सॉल्व करने जा रहे हैं स्टैंडर्ड टेंथ की मैथ्स का चैप्टर नंबर फाइव। चैप्टर नंबर फाइव इसका नाम है Arithmetic Progression, मतलब समांतर श्रेणी। इसकी Exercise 5.3 का क्वेश्चन नंबर थ्री। इससे पहले के सभी क्वेश्चन और एक्सरसाइज हम इस चैनल पे अपलोड कर, कर चुके हैं और लिंक इसी वीडियो के साथ में दी गई है, तो आप उस लिंक को क्लिक करके जो भी आपकी क्वेरी है वो वाला क्वेश्चन और एक्सरसाइज देख सकते हैं। Okay, let's we start this solution of question number three. सबसे पहले क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी चैनल पर आपको आपकी ज़रूरत के सभी वीडियोस, सभी सब्जेक्ट के वीडियोस मिल जाएंगे। ओके, और आखिरी तक बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में, क्योंकि आपको बहुत ही इजी लैंग्वेज में सारे क्वेश्चंस एक्सप्लेन किए गए हैं, समझाए गए हैं बहुत ही इजी सॉल्यूशंस में। Okay, question number three is here in an AP, it means एक Arithmetic Progression है, उसके अंदर क्या-क्या दिया गया है और आपको क्या फाइंड करना है वो इसमें बताया गया है। Okay, let's start question number one. Question number three का फर्स्ट गिवन यहाँ पे दिया गया है ए इक्वल्स टू फाइव, मीन्स जो, अ, फर्स्ट नंबर है हमारे पास में वो है फाइव, फिर d equals to three, it means difference कितना ग-, दिया गया है थ्री। ए एन, ए एन कितना दिया, दिया गया है हमारे, हमारे को fifty, it means last term. A है जो फर्स्ट टर्म है और ए एन है जो लास्ट टर्म है। अब हमें यहाँ पे फाइंड क्या करना है, एन फाइंड करना है और एस एन। एन का मतलब होता है नंबर ऑफ टर्म कितनी है, और एस एन का मतलब, मतलब होता है कि नंबर ऑफ टर्म जो टोटल है ना उनका टोटल कितना है। जैसे टेन टर्म है तो टेन टर्म में कितने नंबर है उसका जो टोटल होगा वो एस एन होगा। ओके, तो सबसे पहले हम निकालते हैं एन। अब इसके लिए हम फॉर्मूला यूज़ करते हैं, एज यूजुअल सभी एक्सरसाइज में यही फॉर्मूला यूज़ किया गया है। तो देखिए A N equals to A plus N minus one D, ये फॉर्मूला है। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन में, सेकंड क्वेश्चन में भी यही फॉर्मूला हमने यूज़ किया था। अब हमें यहाँ पे लास्ट टर्म फिफ्टी दी गई है, फर्स्ट टर्म हमें फाइव दी गई है, तो हमें यहाँ पे अप्लाई करते हैं A N equals to fifty equals to A की जगह फाइव लिखेंगे plus N minus one as it is रहने देंगे क्योंकि एन हमें दिया गया नहीं है। ओके, और डिफरेंस दिया गया है थ्री, तो हम डी इक्वल्स टू थ्री यहाँ पे अप्लाई कर देते हैं। अब इसका सॉल्यूशन करते हैं। तो देखिए यहाँ पे इक्वल्स टू के राइट साइड में जो फाइव दिया गया हम इक्वल्स टू के लेफ्ट साइड में ले जाएंगे, तो फिफ्टी प्लस का फाइव हो जाएगा, जो माइनस का फाइव हो जाएगा, तो fifty minus five equals to N minus one bracket में और मल्टीप्लाई बाय में थ्री, ये एज इट इज़ अभी रहने देंगे, ठीक है। फिर देखिए फिफ्टी में से हम फाइव माइनस करते हैं तो आता है फोर्टी फाइव।
अब एन माइनस वन के मल्टीप्लाई में थ्री है ना, तो इसे इक्वल्स टू के लेफ्ट साइड में ले जाएंगे तो ये डिवीजन में चला जाएगा। तो forty five divided by three, तो एन माइनस वन बराबर क्या हो जाएगा, forty five divided by three. अब फोर्टी फाइव को जब हम थ्री से डिवाइड करते हैं तो फोर्टी फाइव थ्री से फिफ्टीन टाइम कट होगा, तो n minus one equals to आया फिफ्टीन, तो एन की वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास, fifteen plus one equals to sixteen. तो अब हमें यहाँ पे मिल गया है एन। अब क्या निकालना है, एस एन। एस एन का फॉर्मूला क्या है, देखो अब हम यहाँ पे जो सम ऑफ टर्म्स है उसका फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। एन अपॉन टू ब्रैकेट में A plus A N, A means first term और A N means last term. N कितना आया है हमारा सिक्सटीन, तो अब यहाँ पे अप्लाई करते हैं S sixteen equals to N की जगह सिक्सटीन लिख देंगे, सिक्सटीन अपॉन टू, फिर ब्रैकेट में five plus fifty, first term में फाइव और लास्ट टर्म में फिफ्टी, ठीक। अब सिक्सटीन को जब टू से कट करते हैं तो आएगा एट, एट मल्टीप्लाई बाई फिफ्टी में फाइव प्लस करेंगे तो फिफ्टी फाइव, तो एस सिक्सटीन आया फोर हंड्रेड फोर्टी। मतलब जो टोटल सिक्सटीन टर्म्स हैं, एन बराबर सिक्सटीन है, उनका अगर हम सम करते हैं तो उसकी वैल्यू आएगी फोर हंड्रेड फिफ्टी। इसी के साथ थर्ड क्वेश्चन का फर्स्ट फिनिश होता है और सेकंड की तरफ चलते हैं अपन। ये दिस इज सेकंड क्वेश्चन। अब यहाँ पे क्या दिया गया है, देखो फर्स्ट टर्म दी गई है सेवन और थर्टींथ टर्म दी गई है कितनी, थर्टी फाइव। अब फाइंड क्या करना है, एक तो डिफरेंस फाइंड करना है और इसकी जो थर्टीन टर्म है ना उसका सम फाइंड करना है, ओके। और एन, एन कितना दिया गया है थर्टीन, मतलब ए थर्टीन की वैल्यू दी गई है थर्टी, थर्टी फाइव। इसका मतलब ये है कि इसमें टोटल थर्टीन टर्म है, तो एन की वैल्यू हमें ऑटोमेटिक मिल जाती है थर्टीन, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, A N equals to A plus N minus one bracket में और डी मल्टीप्लाई बाई डी, इस फॉर्मूले से हम सबसे पहले डिफरेंस फाइंड कर लेते हैं, ओके। तो देखो A N equals to A plus N minus one D, तो ए एन की वैल्यू होगी थर्टी फाइव जो कि हमें दी गई है, प्लस फर्स्ट टर्म दी गई है सेवन अप्लाई करते हैं, प्लस एन का एन हमें दिया गया थर्टीन अप्लाई करते हैं, एन माइनस वन, और डिफरेंस जो है हमें फाइंड करना है। अभी ये जो प्लस का सेवन है यहाँ पे वो फर्स्ट टर्म है, वो उसको हम क्या करेंगे इक्वल्स टू के लेफ्ट साइड में ले जाएंगे, तो जो प्लस सेवन है वो हो जाएगा माइनस सेवन। तो thirty five minus seven equals to, अब थर्टीन में से वन गया तो ट्वेल्व और ये D twelve multiply by D, thirty five में से सेवन गए तो आए ट्वेंटी एट और ट्वेल्व को डी से मल्टीप्लाई किया तो आया ट्वेल्व डी। अब क्या करेंगे कि जो मल्टीप्लाई में ट्वेल्व है उसे इक्वल्स टू के लेफ्ट साइड में ले जाएंगे तो डिवीजन में चला जाएगा, तो twenty eight divided by twelve, तो डी की वैल्यू आई थ्री, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, फोर थ्री जा ट्वेल्व और फोर सेवन जा ट्वेंटी एट। फोर से हम ट्वेंटी एट और ट्वेल्व को डिवाइड करेंगे तो वैल्यू आ जाएगी सेवन अपॉन थ्री। तो ये डिफरेंस की आ गया हमारा सेवन अपॉन थ्री। अब हमें क्या फाइंड करना है, देखो हाँ, सम ऑफ थर्टीन टर्म, ठीक है, डी मिल गया हमें। तो एज यूजुअल अब सम ऑफ थर्टीन जो है उसका फॉर्मूला अप्लाई करते हैं, N upon two A plus A N, ये सब हमें तो दिया गया है ऑलरेडी। तो देखो एन की जगह थर्टीन लिखेंगे, seven plus thirty five, seven जो फर्स्ट टर्म है, थर्टी फाइव लास्ट टर्म है, थर्टीन टर्म है। फिर thirteen divided by two, thirty five में सेवन प्लस करेंगे तो आया फोर्टी टू, टू से फोर्टी टू को डिवाइड करेंगे तो आएगा ट्वेंटी वन, और थर्टीन को ट्वेंटी वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आया टू हंड्रेड सेवेंटी थ्री। तो जो थर्टीन टर्म्स है टोटल, तो एस थर्टीन का इनका सम हो जाएगा टू हंड्रेड सेवेंटी थ्री और डिफरेंस आ गया हमारा सेवन अपॉन थ्री। ओके, इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर है हमारा थर्ड, थर्ड का थर्ड। अब हमें यहाँ क्या क्या दिया गया है देखो, given A twelve equals to thirty seven, twelfth जो टर्म है उसकी वैल्यू है थर्टी सेवन, डिफरेंस दिया गया है three three, find A and S twelve, जो फर्स्ट टर्म फाइंड करना है और ट्वेल्थ टर्म का सम फाइंड करना है और एन इक्वल्स टू ट्वेल्व दिया गया है, क्योंकि S twelve find A and S twelve मतलब कि ट्वेल्थ टर्म दी गई है, तो एन इक्वल्स टू ट्वेल्व हम यहाँ पे मान लेते हैं। अब जो ये एन इक्वल्स टू ट्वेल्व दिया गया है तो इसको हम फॉर्मूले में अप्लाई करके और ए की वैल्यू निकाल देंगे। अब देखो जो जो हमें दिया गया हम इस फॉर्मूले में अप्लाई करते हैं, A N equals to A plus N minus one multiply by D. तो ए एन की जगह thirty seven equals to A नहीं दिया गया एज इट इज़ लिख देंगे, प्लस एन हमें ट्वेल्थ टर्म दी गई तो ट्वेल्व लिख देते हैं, minus one equals to difference दिया गया माइनस वन, फिर ब्रैकेट बंद करते हैं, फिर आएगा थ्री। ओके, अब है thirty seven equals to A plus twelve में से वन गया तो कितना है इलेवन मल्टीप्लाई बाई थ्री तो थर्टी थ्री, तो thirty seven equals to A plus thirty three. अब जो थर्टी थ्री है वो प्लस में है तो इक्वल्स टू के लेफ्ट साइड में ले जाएंगे तो thirty seven minus thirty three हो जाएगा इक्वल्स टू ए। तो अब फर्स्ट टर्म आ गई हमारी ए इक्वल्स टू फोर। मुझे उम्मीद है आपको ये एक्सरसाइज समझ में आ रही है, नहीं समझ में आए तो आप कमेंट में लिख करके हमें शेयर कर सकते हैं कि हमें ये प्रॉब्लम आ रही है। Okay, then we will try to solve your problem. Yes, अब एक फाइंड कर लिया हमने, अब एस एन फाइंड करते हैं। तो देखिए इसका फॉर्मूला अप्लाई कर लेते हैं as usual, N upon two A plus A N एन की वैल्यू है ट्वेल्व, ट्वेल्व टर्म है इसलिए twelve upon two, four plus thirty seven, four है जो फर्स्ट टर्म है, थर्टी सेवन है जो ट्वेल्थ टर्म है। फिर सिक्स ट्वेल्व को टू से डिवाइड करेंगे तो आया सिक्स और थर्टी सेवन में फोर प्लस करेंगे तो आया forty one, forty one multiply by six तो ये आया एस एन की वैल्यू इक्वल्स टू two hundred forty six. तो हमने यहाँ पे दोनों फाइंड कर लिए हैं। टोटल ट्वेल्थ सम की जो वैल्यू है टू हंड्रेड फोर्टी सिक्स आई और ए की वैल्यू जो है फोर आई। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फोर्थ गिवन। अब यहाँ पे हमें क्या दिया गया है, ए थ्री इक्वल्स टू फिफ्टीन, जो थर्ड टर्म है उसकी वैल्यू है फिफ्टीन और जो टेंथ टर्म का सम है वो है हमारा वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। अब यहाँ पे हमें टेंथ टर्म फाइंड करनी है, ए टेन फाइंड करना है और डिफरेंस फाइंड करना है। ठीक है, सबसे पहले हम क्या करेंगे कि ए थ्री की वैल्यू से हम ए फाइंड कर लेते हैं। अब ए जब भी बीच वाली टर्म दी गई होती है ना तो हम वही फॉर्मूला यूज़ करते हैं कि A two equals to A plus D, A three equals to A plus two D, A four equals to A plus four three D, इस तरीके से। तो यहाँ पे ए थ्री का जो फॉर्मूला होगा, टर्म थर्ड टर्म निकालने के लिए जो फॉर्मूला होगा वो होगा ए प्लस टू डी। अब ए थ्री की वैल्यू फिफ्टीन दी गई है तो fifteen equals to A plus two D, two D भी हमें नहीं दिया गया है, डिफरेंस भी नहीं दिया गया है, तो लिख देते हैं कि फाइंड तो अभी तो हमें ए फाइंड करना है ना, तो क्या करेंगे हम फिर टू डी यहाँ पे जो प्लस में इसको माइनस में ले जाएंगे तो A equals to fifteen minus two D, यहाँ पे हमें ये फर्स्ट इक्वेशन मिल जाती है। अब ये फाइंड करने के बाद में हम एज यूजुअल जो हमारा फॉर्मूला है सम ऑफ टोटल जो सम है वो हमें फाइंड करना है, तो एस एन, एस एन मतलब हमें क्या फाइंड करना है, एस टेन फाइंड करना है। ठीक है, देखो एस टेन की वैल्यू दी गई है, एस टेन की वैल्यू जो दी गई है इससे हम डिफरेंस फाइंड करेंगे। तो एस टेन की वैल्यू कितनी है, वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, ये लिखा हुआ देखो dear student, S ten equals to one hundred twenty five, तो यहाँ पे एन की वैल्यू कितनी होगी, टेन। ओके, तो S N equals to N upon two, two A plus N minus one D, ये किसका formula, two A plus N minus one multiply by D, किसका फॉर्मूला है ये, ये फॉर्मूला है ए प्लस ए एन। तो ए एन का फॉर्मूला क्या होता है, A plus N minus one D. अब इनको हम कंबाइन करके जब ए प्लस ए एन का फॉर्मूला कंबाइन करके लिखते हैं तो ए एन में जो ए है और ये ए दोनों प्लस हो जाते हैं तो टू ए हो जाता है प्लस एन माइनस वन और डी। ओके, तो ये फॉर्मूला हमने यहाँ पे फाइंड किया, इस फॉर्मूले से हम क्वेश्चन का आंसर निकालेंगे। फॉर्मूला कौन सा अप्लाई किया हमने, S N equals to N upon two A plus A N. ठीक है, तो ए एज इट इज है, ए एन का पूरा फॉर्मूला हमने डिराइव करके यहाँ पे लिख दिया है क्योंकि हमें डिफरेंस फाइंड करना है।
तो देखो 125 इक्वल्स टू एन कितना है टेन, एस एन, एन की वैल्यू यहाँ पे टेन दी गई है, तो एस टेन की वैल्यू 125, एन की वैल्यू हो जाएगी टेन अपॉन टू, टू को टेन से कट करेंगे तो टेन को टू से कट करेंगे तो आ जाएगा फाइव। यहाँ तक अपना सॉल्व हो गया। फिर टू, ए की वैल्यू हमारे यहाँ पे कितनी आई थी फिफ्टीन माइनस टू डी, तो ये ए की वैल्यू फिफ्टीन माइनस टू डी हम लिख देते हैं। फिर एज यूजुअल प्लस एन की वैल्यू है ten, ten minus one multiply by D. फिर देखो 125 इक्वल्स टू फाइव ब्रैकेट में अभी फिफ्टीन माइनस टू डी है ना, इसको टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो फिफ्टीन टू जा थर्टी माइनस टू टू जा फोर, फोर डी प्लस टेन में से वन गए तो नाइन, नाइन को डी से मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन डी। यहाँ तक आ गया आपको समझ में? तो आगे चलते हैं हम। 125, अभी जो ब्रैकेट में मल्टीप्लाई में फाइव है ना, इसको हम डिवाइड में ले जाते हैं इक्वल्स टू के लेफ्ट साइड में, तो 125 डिवाइडेड बाई फाइव करते हैं तो ये फाइव से 125 25 टाइम कट होगा। तो अब आ गया हमारे पास में सीधा सीधा, देखो thirty minus four D plus nine D, तो माइनस फोर डी में से नाइन डी जो है माइनस करते हैं हम, तो ये प्लस का है नाइन डी और माइनस का है four D, plus minus minus हो जाएगा, नाइन में से फोर गए तो फाइव। अब ये जो दोनों साइन हम देखते हैं तो बड़ी वैल्यू कौन सी है नाइन डी और इसके आगे प्लस का साइन है, तो हम यहाँ पे प्लस फाइव डी लिख देते हैं। तो अब हमें क्या मिल गया है twenty five equals to thirty plus five D. अब फाइव डी इक्वल्स टू क्या करेंगे, थर्टी इक्वल्स टू के लेफ्ट साइड में ले जाएंगे तो ट्वेंटी फाइव माइनस थर्टी और तो आया ये minus five, minus five equals to five D, तो डी इक्वल्स टू हो जाएगा माइनस वन, फाइव वन जा फाइव और माइनस का साइन आ जाएगा। तो ये आ गया हमारा डिफरेंस। अभी डिफरेंस को हम ए का जो हमारा फर्स्ट इक्वेशन आई थी उसमें पुट कर देंगे, तो A equals to fifteen minus two D, D equals to minus one है, तो फिफ्टीन माइनस, अब मल्टीप्लाई में माइनस है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो plus two, fifteen plus two equals to seventeen. A की वैल्यू भी हमने यहाँ पे फाइंड कर ली है सेवनटीन। ओके, अब हम यहाँ पे निकालेंगे ए एन। ए एन मतलब टेंथ टर्म हमें फाइंड करनी थी जो। अब देखो हमने यहाँ पे क्या क्या निकाला, पहले तो सम नि-, डिफरेंस निकाल दिया क्योंकि डिफरेंस फाइंड करना ज़रूरी है और पूछा गया है, तो डिफरेंस निकाल दिया। ए की वैल्यू इसलिए ज़रूरी है कि बिना ए की वैल्यू के हम ए एन नहीं निकाल सकते, इसलिए हमने ए की वैल्यू भी यहाँ पे फाइंड कर ली है। अब हम निकालेंगे A N, A N equals to A plus N minus one D. तो ए आया हमारा सेवनटीन प्लस एन है टेन, टेन माइनस वन और डी की वैल्यू माइनस वन, तो सेवनटीन प्लस टेन में से वन गया तो नाइन आए, अब नाइन माइनस वन तो माइनस नाइन आ जाएगा। नाइन को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो तो न सेवनटीन में से जब हम नाइन माइनस करते हैं तो एच एन की वैल्यू आती है हमारी एट। इसी के साथ क्वेश्चन नंबर फोर फिनिश होता है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। अभी तक भी कोई प्रॉब्लम हो तो dear student share with me on this video in comment box. Okay, अब now question number fifth is given. क्या गिवन है? D equals to five, S nine equals to seventy five. Find A and A nine. First term find करो और नाइन्थ टर्म फाइंड करो। तो सिंपल सिंपल सा फॉर्मूला है कि हम सबसे पहले निकाल लेंगे ए, ठीक है। एस नाइन दिया गया इसलिए सबसे पहले एस एन वाला फॉर्मूला अप्लाई करते हैं। S N equals to N upon two, two A plus N minus one bracket में मल्टीप्लाई बाय डी। ओके, ये फॉर्मूला आपको लर्न कर लेने हैं। फिर देखिए seventy five equals to N की वैल्यू नाइन है तो N upon two, two A plus N nine है तो नाइन रख देंगे, माइनस वन और मल्टीप्लाई बाई फाइव। फिर seventy five equals to nine upon two. अब देखो नाइन माइनस फाइव कितने हुए, नाइन माइनस वन एट हुए, एट को हम फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे तो two A plus eight multiply by five. फिर seventy five equals to nine upon two, two A eight multiply by five करेंगे तो आ गए फोर्टी। अब इनमें से हम क्या करेंगे, टू ए प्लस फोर्टी में से टू को कॉमन लेके बाहर निकाल देते हैं तो nine upon two multiply by by two, तो ये आ गया टू ए में से ए कॉमन लिया तो ए रहा अंदर, फोर्टी में से टू कॉमन चला गया तो फोर ट्वेंटी टू जा फोर्टी होते तो अंदर ट्वेंटी आ जाएगा। फिर देखिए seventy five equals to nine upon two multiply by two, bracket में आया ए प्लस ट्वेंटी। अब nine upon two multiply by two है तो जो टू और टू आपस में कट हो जाएंगे, तो अब हमें क्या मिला, seventy five equals to nine A plus one eighty. Twenty multiply by nine, nine two ज़ा एटीन और ज़ीरो, तो अब हमारे पास क्या आ गया, नाइन को हम ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन ए आ जाएगा, नाइन को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो one hundred twenty. Okay, seventy five equals to nine A plus one hundred twenty. अब वन हंड्रेड एटी को इक्वल्स टू के राइट साइड में ले जाएंगे, लेफ्ट साइड में, तो क्या आ जाएगा, सेवन प्लस का है तो ये माइनस का हो जाएगा, seventy five minus one eighty equals to nine A. One eighty में से सेवेंटी फाइव गए तो minus one hundred five equals to nine A. अब ए की वैल्यू निकालनी है तो नाइन जो मल्टीप्लाई में है ए के साथ में उसे हम इक्वल्स टू के लेफ्ट साइड में ले जाके डिवीज़न में ले जाते हैं, तो one hundred twenty five, sorry one hundred five divided by nine. अब इस नाइन को हम कट करेंगे थ्री से और वन हंड्रेड फाइव को भी कट करेंगे थ्री से, ये दोनों वैल्यूज जो है थ्री से कट हो रही है, ठीक है। तो थ्री थ्री जा नाइन और one hundred five thirty five time cut होता है, तो ए की वैल्यू हमें मिल जाती है यहाँ पे minus thirty five upon three equals to A.
ये आ गया ना हमारे पास में minus thirty five upon three. अब हम ए एन निकालते हैं, तो ए एन में नाइन्थ टर्म निकालनी है, ठीक है। फर्स्ट टर्म निकल गई है हमारी, अब हमें नाइन्थ टर्म निकालनी है। तो A N equals to A plus N minus one D, same formula. फिर A ninth term equals to A की value minus thirty five upon three plus nine minus one multiply by five. Nine में से वन गया तो एट रहा, एट मल्टीप्लाई बाई फाइव, तो यहाँ पे आ जाएगा A nine equals to minus thirty five upon three plus forty. अब हम क्या करेंगे, इसका एलसीएम ले लेंगे। तो दोनों के नीचे अगर एलसीएम लेते हैं तो थर्टी फाइव के नीचे थ्री है तो फोर्टी फाइव, फोर्टी के नीचे भी थ्री आ जाएगा। तो फोर्टी को नीचे थ्री और ऊपर भी थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये देखो थ्री और फोर्टी को थ्री से मल्टीप्लाई किया तो वन हंड्रेड ट्वेंटी, फिर वन हंड्रेड ट्वेंटी में से थर्टी फाइव माइनस किए तो ये आए एट्टी फाइव अपॉन थ्री, ठीक है। तो ए नाइन की वैल्यू कितनी आ गई है हमारी, एट्टी फाइव अपॉन थ्री। तो A nine equals to eighty five upon three और A equals to minus thirty five upon three. इसी के साथ क्वेश्चन फिफ्थ सिक्स फिफ्थ पूरा होता है। अब हम चलते हैं सिक्स क्वेश्चन की तरफ। अब यहाँ पे क्या दिया गया, given A equals to two, D equals to eight, S N equals to ninety. First term two, difference eight और सम ऑफ टर्म्स दिया गया है नाइन्टी। ओ अब देखिए यहाँ पे तो हमें एन नहीं दिया गया है, ए एन नहीं दिया गया है, ना ही तो टोटल नंबर ऑफ टर्म दी गई है और ना ही हमें लास्ट टर्म दी गई है। क्या दिया गया, डिफरेंस और ए की वैल्यू। तो हम इससे सबसे पहले क्या करेंगे, एन निकाल देंगे। तो S N equals to N upon two two A plus N minus one into D. S N की वैल्यू दी गई नाइन, सभी वैल्यूज अप्लाई करते हैं तो नाइन्टी, एस एन की वैल्यू दी गई नाइन्टी इक्वल्स टू एन नहीं दिया गया तो N upon two as it is लिख देते हैं। फर्स्ट टर्म दी गई है टू, तो two multiply by two plus N की वैल्यू नहीं दी गई एज इट इज लिख देते हैं, nine minus one multiply by eight. अब देखो इसको सॉल्व करते हैं तो ninety equals to N upon two, two into two हो जाएंगे फोर, एन माइनस वन एट। अब ये एट को एन माइनस वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आएगा four plus eight N minus eight. अब इन तीनों में देखो कि आ, तीनों में क्या, सॉरी माइनस एट और ये है फोर, माइनस एट में से फोर गया तो आया माइनस फोर, जो कि हमने नेक्स्ट टर्म में लिखा है यहाँ पे। Four plus eight N minus eight, eight में से फोर गया तो आया माइनस फोर, क्योंकि एट बड़ा नंबर है, इसके आगे माइनस का साइन है तो हम फोर के आगे माइनस का साइन लगा देंगे। अब हमें जो नेक्स्ट टर्म मिलती है वो है Ninety equals to n upon two eight n minus four. Okay, फिर देखो नाइन्टी इक्वल्स टू, अब ये एट एन माइनस फोर में से हम क्या करेंगे, फोर को कॉमन ले लेते हैं, तो n upon two multiply by four, अंदर क्या रह जाएगा, फोर टू जा एट, तो टू एन रह जाएगा, फोर वन जा फोर तो वन रह जाएगा, two n minus one bracket के अंदर रह गया, टू से फोर को कट किया तो ये आ गया टू, तो आया ninety equals to two n, फिर ब्रैकेट में टू एन माइनस वन। और नाइन्टी से जब टू, ये जो टू एन है ना, तो ये टू एन का टू हम इक्वल्स टू के लेफ्ट साइड में ले जाएंगे तो ये डिवाइड में चला जाएगा, तो ninety upon two equals to forty five. तो अब हमें यहाँ पे क्या मिलता है, देखो बहुत इजीली टर्म मिली है, फोर्टी फाइव इक्वल्स टू, ये एन को टू एन से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एन स्क्वायर आ जाएगा, और ये है माइनस एन, माइनस वन को एन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस एन आ जाएगा। फिर फोर्टी फाइव को हम इक्वल्स टू के इधर की तरफ ले जाते हैं तो ये हमारे पास एक इक्वेशन बन जाती है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनती है। कौन सी बनती है, two n square minus n minus forty five. ठीक है, अब हम इसको जब सॉल्व करते हैं तो फोर्टी फाइव को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो आए, आएगा ये नाइन्टी। नाइन्टी को टू पार्ट में ऐसे डिवाइड करना है कि जब प्लस माइनस करें तो सिर्फ वन ही आए, तो टेन नाइन जा नाइन्टी, जो कि मैंने यहाँ पे ब्रैकेट में लिखा है साइड में। तो इसको हमने टू पार्ट में डिवाइड कर दिया, टेन एन और नाइन एन। तो देखो जब हम इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करते हैं तो two n square minus ten n plus nine n minus forty five. अब फर्स्ट में से हम टू एन कॉमन लेते हैं तो अंदर रहेगा एन माइनस फाइव, और सेकंड में से जब हम नाइन कॉमन लेते हैं तो अंदर रहेगा एन माइनस फाइव। अब हमें यहाँ पे क्वाड्रेटिक इक्वेशन में टू एन की वैल्यूज मिल गई टू। तो देखो फर्स्ट है हमारा टू एन प्लस नाइन और सेकंड है एन माइनस नाइन। अब एन की वैल्यू कौन सी होगी वो हम देखते हैं। N minus one five equals to zero, n minus five equals to zero होगा तो एन की वैल्यू होगी फाइव, और two n minus nine equals to zero तो two n equals to minus nine, तो एन की वैल्यू होगी minus nine upon two. Nine की एन की वैल्यू कभी भी माइनस में हम नहीं लेते हैं, इस वजह से हम यहाँ पे एन की वैल्यू लेते हैं five. Okay, is it clear? Let's we go next term. Okay, देखिए अब यहाँ पे a n equals to formula apply करते हैं, a plus n minus one multiply by d. अब ए फिफ्थ टर्म जो है हमें फाइंड करनी है, तो टू प्लस एन की वैल्यू कितनी है, फाइव है ना, तो five minus one multiply by eight, तो फाइव में से वन गए तो फोर, फोर को एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टी टू, थर्टी टू में टू प्लस करेंगे तो थर्टी फोर। ए फाइव की वैल्यू आ गई हमारे पास में थर्टी फोर, तो a five equals to thirty four और एन इक्वल्स टू फाइव। यहाँ पे हमें दोनों वैल्यूज मिल गई हैं। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ।
देखिए अभी यहाँ पे दिया गया है, फर्स्ट टर्म दी गई है एट, ए एन मतलब लास्ट टर्म दी गई है वो है सिक्सटी टू, एस एन दिया गया है टू हंड्रेड टेन और ए एन जो होता है ना उसको हम एल भी लिख सकते हैं, जो कि मैंने ब्रैकेट में लिखा है। तो फाइंड एन एंड डी, तो हम यहाँ शॉर्ट में फाइंड कर लेते हैं। ए एन जो है सिक्सटी टू दिया गया, फर्स्ट टर्म दी गई है, एन फाइंड करना है और एस एन फाइंड करना है, तो एन हम यहाँ पे शॉर्ट में फाइंड कर लेते हैं। अगर हमें लास्ट टर्म नहीं दी गई होती तो हमें लास्ट टर्म फाइंड करनी पड़ती, पर लास्ट टर्म यहाँ पे दी गई है। तो देखिए two hundred ten equals to N upon two A plus sixty two, A equals to eight दिया गया है, तो यहाँ पे मैं लिखना भूल गई हूँ, आप ए की जगह एट लिख दीजिएगा। एट प्लस सिक्सटी टू करेंगे तो आएगा सेवेंटी, तो N upon two multiply by seventy two को सेवेंटी से डिवाइड करते हैं तो आता है थर्टी फाइव। तो two hundred ten equals to thirty five N, तो एन इक्वल्स टू हो जाएगा two hundred ten upon thirty five. Thirty five से two hundred ten four time cut होगा तो एन इक्वल्स टू फोर। अब हम नेक्स्ट फाइंड करेंगे A N mean sixth term. तो देखो ये आ गया हमारे पास में N equals to four, N equals to कितना आया thirty five, N equals to four, sorry yes eight. यहाँ पे देखिए आप, ये मिस्टेक कैसे हो गई है, six, A N equals to A plus N minus one equals to D, sixty two equals to eight plus six minus one D. यहाँ पे सिक्स नहीं आएगा, आप इसको देख लीजिएगा। एन की वैल्यू अगर आप सिक्स रखते हो तो यहाँ पे आएगा हमारा answer N equals to six और D equals to fifty four upon five. Sorry dear student, यहाँ पे अगर हम फोर लिखते हैं तो देखो फोर माइनस वन हो जाएगा थ्री, थ्री डी और एट को सिक्सटी टू में से माइनस करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा fifty four equals to three D, और थ्री से फिफ्टी फोर को माइनस करेंगे तो थ्री वन जा थ्री और ट्वेंटी फोर, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, एटीन आंसर आ जाएगा। D equals to eighteen, difference आ जाएगा एटीन। अगर हम equals to N equals to four लिखते हैं तो ये सॉरी मैंने एन इक्वल्स टू यहाँ पे सिक्स लिख दी, लिख दिया है, इसके लिए सॉरी बहुत बहुत। मैं आपको फिर इसका अच्छे से सॉल्यूशन बता देती हूँ वापस से। देखो A N equals to A plus N minus one D, sixty two तो हमारे पास दिया गया, दिया ही गया है। ए एन इक्वल्स टू ये लिखा हुआ है यहाँ पे सिक्सटी टू।
तो sixty two equals to eight plus six minus D है ना, इसकी जगह हम लिख देंगे फोर माइनस वन डी। तो फोर में से वन जाएगा तो थ्री आ जाएगा, तो sixty two equals to eight plus five D की जगह थ्री डी लिखिएगा, और ये एट तो यहाँ माइनस में चला जाएगा, तो sixty two minus eight equals to three D. फिर सिक्सटी टू में से एट गए तो फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर को थ्री यहाँ से यहाँ पे मल्टीप्लाई में होगा डी के, तो थ्री को डिवाइड में ले जाएंगे, तो थ्री से फिफ्टी फोर डिवाइड होगा, तो इसका आंसर आ जाएगा हमारा ट्वेंटी एट। इतना सब स्टूडेंट आप प्लीज़ कर लीजिएगा इसको सॉल्व, बाई मिस्टेक हो गया है ये और रिटर्न है, I I can't change this, if I have to, if I have to change then I upload again this question, sorry for this. अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। Given A N equals to four, D equals to two, S N equals to minus fourteen. Find A and N. A N equals to A plus N minus one D. A N की वैल्यू दी गई है फोर इक्वल्स टू ए की वैल्यू में दी नहीं गई है, तो A plus N minus one और ब्रैकेट में फिर हम लिख देंगे टू। फिर four equals to A plus two N minus two, minus two को हम इक्वल्स टू के लेफ्ट साइड में ले जाएंगे तो फोर प्लस टू, और टू एन को भी इधर की तरफ ले जाते हैं तो टू एन आ गया इक्वल्स टू ए। तो ए की वैल्यू कितनी आई, four plus two minus two N equals to A. Four में टू प्लस करेंगे तो सिक्स आ गया, तो A equals to six minus two N. अब ये देखिए एस एन हम निकालते हैं तो N upon two, two A plus N minus one D. अब इसमें हम सारी वैल्यूज पुट करेंगे तो एस एन की वैल्यू दी गई है minus fourteen equals to N upon two, two A two और ए की वैल्यू आई है six minus two N plus N minus one और मल्टीप्लाई में two, minus fourteen equals to N upon two और ये ब्रैकेट यहाँ पे होगा सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, ये टू है जो है इसको दोनों ब्रैकेट से हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व और ये माइनस का साइन आ जाएगा, टू टू ज़ा four, two multiply by six करेंगे तो ट्वेल्व, टू को माइनस का साइन आ जाएगा, टू को टू से मल्टीप्लाई करेंगे फोर आ जाएगा और एन एज इट इज आ जाएगा, प्लस एन माइनस वन और टू, टू को यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देते हैं एन माइनस वन से तो टू एन माइनस टू। अब देखिए बहुत बड़ी इक्वेशन हो गई है ना, दिख रही है ना, तो अब क्या करेंगे इसको थोड़ा छोटा कर देते हैं। ट्वेल्व में से टू को माइनस कर देते हैं तो टेन आ जाएगा, फोर एन और टू एन है, फोर एन माइनस का है, टू एन प्लस का है, प्लस माइनस माइनस होगा, फोर एन में से टू एन गया तो टू एन आया और साइन लग जाएगा माइनस का, क्योंकि माइनस वाला नंबर बड़ा है, तो ये छोटा हो गया ना। अब देखो minus fourteen equals to N upon two, ten minus two N.
इसमें से टू कॉमन ले लेते हैं, तो टू कॉमन लेंगे ना तो यहाँ पे फाइव रह जाएगा और यहाँ पे एन रह जाएगा, तो फाइव टू जा टेन और टू बाहर आ गया तो यहाँ पे सिर्फ एन रह गया, एन अपॉन टू के टू से टू कट हो जाएगा तो ये हो जाएगा minus fourteen equals to n bracket में फाइव माइनस एन। अब यहाँ पे देखो सेम वापस हमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन मिल गई है, minus fourteen equals to n को फाइव एन से मल्टीप्लाई करते हैं तो five n minus n into n n square हो जाएगा। अब इसको प्रॉपर वे में हम लिख देते हैं, तो देखिए minus n square plus five n और plus fourteen equals to zero. अब क्वाड्रेटिक इक्वेशन को जब सॉल्व करना होता है ना तो ये जो फर्स्ट टर्म है ना एन इक्वेशन एन स्क्वायर वाली, ये माइनस में नहीं होनी चाहिए, तो हम क्या करते हैं इसमें से माइनस कॉमन ले लेते हैं। माइनस कॉमन लेंगे तो अंदर वाले साइन चेंज हो जाएंगे, n square minus five n minus fourteen. अब फोर्टीन के हमें यहाँ पे टू पार्ट करना है, सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन में से टू गए तो फाइव। अभी देखिए n square minus five n minus fourteen, तो n square minus seven n plus two n minus fourteen, तो एन कॉमन लेते हैं तो अंदर रह जाएगा n minus seven, plus two common रहते हैं तो अंदर रह जाएगा एन माइनस सेवन। यहाँ पे हमें टू टर्म मिल गई है, एन प्लस टू और एन माइनस सेवन। तो एन में प्लस टू को देखते हैं पहले, तो इसमें एन की वैल्यू आ जाएगी minus two, n minus seven में एन की वैल्यू आ जाएगी सेवन, तो मैं नेगेटिव एन की वैल्यू हम लेते नहीं है, तो यहाँ पे आ जाएगा एन इक्वल्स टू सेवन। अब एन की वैल्यू आ गई, इसको हम ए में पुट करते हैं, जो हमारी फर्स्ट इक्वेशन आई थी उसमें a equals to six minus two n, तो सिक्स माइनस सेवन टू ज़ा फोर्टीन, एट, सो फोर्टीन में से सिक्स गए तो माइनस एट, ए की वैल्यू आ गई हमारी माइनस एट। अब हम चलते हैं नाइन्थ क्वेश्चन की तरफ। Given a equals to three, n equals to eight और s equals to one hundred ninety two, find d. तो हम वापस वही एस एन का फॉर्मूला लगा देते हैं डी फाइंड करने के लिए, n upon two, two a plus bracket में n minus one multiply by d. N की वैल्यू दी गई है हमें एट, तो यहाँ पे लिख देते हैं एस एन की वैल्यू दी गई है वन हंड्रेड नाइन्टी टू, तो one hundred ninety two equals to eight upon two, फिर ब्रैकेट में टू ए, ए की वैल्यू दी गई है थ्री, तो two multiply by three plus n की वैल्यू है eight, eight minus one d. अभी पहले ब्रैकेट वाली वैल्यू को सॉल्व करते हैं तो थ्री टू जा सिक्स, एट में से वन गया तो सेवन डी। तो यहाँ पे आ गया one ninety two equals to four, eight upon two cut होगा तो फोर आ जाएगा, तो फोर ब्रैकेट में seven plus six plus seven d, bracket में क्या आ जाएगा फोर ब्रैकेट में सिक्स प्लस सेवन डी। अब four six plus seven d as it is रहने देते हैं, फोर को यहाँ पे डिवाइडेशन में ले जाते हैं इक्वल्स टू के लेफ्ट साइड में, तो one hundred ninety two upon four, ये फोर्टी एट टाइम कट होगा, तो यहाँ पे ये आ गया forty eight equals to six plus seven d. अभी सिक्स यहाँ पे माइनस में ले जाएंगे इक्वल्स टू के इधर की तरफ, तो देखिए forty eight minus six equals to seven d, तो forty two equals to seven d, forty two को सेवन से कट करेंगे तो एट आ गया, तो डी की वैल्यू आ गई हमारी सिक्स। अब ये है ninth question, this is last question of this exercise. Okay, Given L equals to twenty twenty eight, L मतलब लास्ट टर्म ए एन और S equals to one hundred forty four. तो and there are total nine term, मतलब एन की वैल्यू कितनी दी गई है नाइन। फाइंड ए, हमें ए यहाँ पे फाइंड करना है। तो यहाँ पे फॉर्मूला लगा देते हैं, S N equals to N upon two A plus L. S N दिया गया है sum of total term equals to one hundred forty four. अब एस एन की जगह वन हंड्रेड फोर्टी फोर लिख देते हैं, एन की जगह नाइन टर्म दी गई तो नाइन लिख देते हैं, ए एज इट इज़ क्योंकि ये दिया गया नहीं है। एल की वैल्यू दी गई है हमें ट्वेंटी एट। तो देखिए वन नाइन अपॉन टू, इसको हम क्या करेंगे इक्वल्स टू के इधर की तरफ ले जाते हैं पहले। तो देखो one hundred forty four into nine upon two यहाँ पे जाके उल्टा हो जाएगा तो टू अपॉन नाइन, नाइन से four one hundred forty four को कट करेंगे तो सिक्सटीन टाइम कट होगा। अब हमें यहाँ पे क्या मिला, sixteen multiply by two equals to A plus twenty eight, क्योंकि एल की वैल्यू ट्वेंटी एट दी गई है। तो thirty two minus twenty eight equals to A, तो ए इक्वल्स टू हो जाएगा टेन। तो ए की वैल्यू आ गई हमारे यहाँ पे ten, first term equals to ten. Dear student, मैं उम्मीद करती हूँ कि ये एक्सरसाइज आपको अच्छे से समझ में आई होगी। वो जो बीच में थोड़ी मिस्टेक हो गई थी, एन की वैल्यू, अ, फोर की जगह मैंने सिक्स ले ली थी, उसके लिए सॉरी। वहाँ पे करेक्शन मैंने आपको दोबारा समझा भी दिया है, उसे सॉल्व कर दीजिएगा। इस-, और इसी के साथ मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट सॉल्यूशन के साथ, नेक्स्ट एक्सरसाइज के साथ। तब तक के लिए थैंक यू। इसे, इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा और सब्सक्राइब तो प्लीज़ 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 ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.